दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-नए बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला के लिए इसमें बच्चो इसलिए क्योवल एक हजारे स्कॉर्फिट की जड़ोत होती है और इसे अप अपने घर में भी शुरू कर सकते हैं दोस्तों हम इस बिजनिस की सुरुबात के वल एक लाक रुपे में कर सकते हैं इतने पैसों में हमारी नोडल्स मेंगिंग मसीन पैकेजिंग मसीन और फिरुष सब्सक्रीज Love Чaring उर्फ होगि कौन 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 से रॉल माटरियल्स की जड़ flooding कौन कौन से रिज्टेशन की जड़ गी हम कैसे अपना माल त्यार कर सकते हैं और कैसे उसे मार्केट में बेष सकते हैं तो दीजिए भी देख बूぜ नहीं दोस्तों यदि हम अभी के बजार की बात करें तो हमें लगों तीन प्रकार के नूडल्स बजार में मिलते हैं इसमें एक तो चौमीन वाले नूडल्स होते हैं जो लंबाई और मोटाई में अन्य दूनूडल्स की तुलना में लंबे और मोटे होते हैं दूसरे परकार के noodles में happy GearNoodles आती है, यह चौकोर टिकिया की पैकेजिंग में मार्केट में आती है, इसके अलावाद, तीसरे परकार की noodles में सिवयों को रखा जा सकता है। यह अन्य दोनों परकार की noodles के मुकाबले पतली, सीधी और लंबी होती है, और सिवयों में भी पतली और मोटी सोईयां होती है और जहां चावमीन और मैगी को नमकीन, अर्थात, नमक, मिर्च, मसाले डाल कर त्यार किया जता है वहीं सिवयों को दूद और चीनी मिला कर त्यार किया जता है इसलिए इनका स्वात खाने में मीठा होता है तो दोस्तो ये सारे पोड़क्ट हम एक ही मसीन के द्वरत वायर कर सकते हैं जिसे नूडल्स मिकिंग मसीन कहते हैं दोस्तो बजार में अभी ये मसीन सेमी आटोमेटिक और फुली आटोमेटिक दोनों तरह की मिलती है वैसे भी छोटे लेबल पर सुरवात करने के लिए 35-40 जार में आपको ये मसीन मिल जाएगी ये मसीन पूरी तरह से बिजलिस चलती है और कोई भी इसे असानी से चला सकता है मसीन के साथ कई साइच के डाई आते हैं इन डाई की मदद से अलग अलग मुटाई वाले नूडल्स बनाया जासे हैं इसके लिए सिर्क मसीन में डाई बदलने की जूरत होती है यानि हमें पतले नूडल्स बनाने है तो हमें उस साइच की डाई लगाने की जूरत है और मसीन उसाइच के नूडल्स बनाना शुरू कर देगी और आपको केवल मसीन में रोव मेट्रियल्स डालने की जुरूत है और फिर त्यार नूडल्स को वहाँ से हटा लेना होता है दोस्तों मैगी जैसी नूडल्स बनाने के लिए आपको अलग से केवल एक ड्राइंग चैंबर खरीदने की जुरूत होती है दोस्तों बजार में जो नूडल्स बिखते हैं उनकी मुटाई 0.22 mm से 0.40 mm तक होती है जो हम इस मसीन के जरिये बना सकते हैं आप चाहें तो इस मसीन के साथ एक डफ मिक्सर भी खरी सकते हैं जिसके जरिये मैदा में पानी को मिक्स कर सकें और फिर इस मसीन के जरिये नूडल्स को तियार कर सकें या फिर machine supplier का link मैंने description में भी दे दिया है दोस्तो आप जहां से ये machine खरीदेंगे आपको machine को चलाने की training भी वही से मिल जाएगी वैसे तो ये machine बड़ी असानी से चलती है इसलिए आपको ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी और दोस्तो जहां तक इसके raw materials का सवाल है इसके लिए आवश्यक रोव material में सिर्टी एक ही raw material की जुरुत होती है इसके raw material में सबसे छोटे दाने वाली रवा यानि जिसे हम मैदा भी कहते हैं और साफ पानी की जुरुत होती है साथी साथ मैदे में मिलाने के लिए अन्ने raw material जैसे मक्के का आटा, अरारूर, नमक, सोडियम बाइक कारवनेट और खाने में यूज होने मेले रंग की भी हो सकता होती है दोस्तो हम चाहें तो साबुदाने और गेहों के बने आटे से भी नूडल्स बना सकते हैं इस मसीन के द्वारा जो आजकल खूब भीक रहा है मार्केट में दोस्तो आपको ये सारा raw materials आपके आसपस के बजार में मिल जाएगा जहां से आप wholesale में खरीच सकते हैं दोस्तो नूडल्स में डालने के लिए मसाला भी अपने बजायत में खरीच सकते हैं लेकिन एक बात का ध्यान रखेंगे मसाले के टेस्ट की 3-4 रिस्पी जरू बना ले और उसका feedback लोगों से जरू ले ले production सुरू करने से पहले इसके अलावा आप किसी मसाला सप्लायर से अपने टेस्ट का मसाला भी खरीच सकते हैं चलिए दूस्तों आप जानते हैं कि हम इसे बनाते कैसे हैं इसके लिए हमें मैदे के साथ मक्के का अटा sodium bicarbonate हो खाने वाले रंग को गरम पानी के साथ मिला दिया जाता है इसे हम डफ मिक्सर मसीन के जरी मिक्स कर लेते हैं यह मसीन 15-20 मिनिट में उसे थोड़ा गाडा बना देती है लोई के जैसा यह मसीन उसे अच्छे से मिक्स कर देती है उसके बाद हम उसे noodles making machine के बने खाचे में डालते हैं और हमें जैसे noodles बनाने हो वैसी dye लगा के मसीन की setting कर लेते हैं उसके बाद यह मसीन अपने हम noodles बनाना सुरू कर देती है सेवई भी हम ऐसे ही बनाते हैं बस उसके लिए मसीम में डाई चेंज करनी होती है नूडल्स बनाने के बाद इन्हें थोड़ी दिर सुखा कर पैकेजिंग के लिए भेज दिये जाता है दोस्तो आपको शुरुआत में अपने नूडल्स की क्वालिटी और टेस्ट का खास ध्यान रखना होगा दोस्तो पैकिंग के समय परती पैकेट की मातरा का ध्यान लखे दोस्तो आप अपने ब्रांट्स के नूडल्स और मसालो का पैकेट भी प्रिंट करवा सकते हैं आप किसी भी फ्लैक्स व पैकेजिंग कंपनी के द्वारा ये पैकेट प्रिंट करवा सकते हैं इन कंपनी के जरे आप अपने पैकेट का डिजाइन भी बनवा सकते हैं उन्हें इन काम की अच्छी समझ होती है और वो काफी अच्छा डिजाइन त्यार कर देते हैं यदि आप इस बिजनेस को सुरू करना चाहते हैं तो आप हमसे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं या फिर आप चाहें तो indiamart.com की साइट से इनके सप्लायर भी को सकते हैं तो दोस्तो आपको इसकी पैकिंग के लिए एक सिलिंग मसील की जोरूत होगी जो आपको 15-20,000 रुपे में मिल जाएगी दोस्तो इसके अलावा हमें एक बात का ध्यान और रखना होगा कि नूडल्स और सेवई बच्चों में खुब पसंद की जाती हैं इसलिए इसकी पैकेजिंग ऐसे करें कि बच्चे इसे खुब पसंद करें दोस्तो इस बिजनेस के लिए मार्केटिंग की बहुत जोरूत होती हैं आप अपने सायर के छोटे दुकंदारों से सुरुवात करें आप अपने प्रोड़क्स की राना स्टोर, जनरल स्टोर में बेच सकते हैं या फिर अपने एरिया के नूडल्स बेचने वाले होटल, रेस्टोरेंट में भी सपलाई कर सकते हैं आप अपने एरिया के होलसेलर या डिस्टिविटर से बात का थोड़ा कमिशन दे अपने products की market में पहुंच जल्दी बना सकते हैं दोस्तों आप products के promotion के लिए newspaper के जरी भी पंप्लिट बटवा सकते हैं या आपका budget थोड़ा ज़्यादा हो तो आप TV या radio के जरी भी advertise करवा सकते हैं दोस्तों आप products की marketing के लिए कोई marketing company को भी hire कर सकते हैं social media के जरी अपने noodles का promotion भी करवा सकते हैं social media promotion काफी सस्ते होते हैं और ज्यादा ज्यादा लोगों तक इनकी पहुंच होती हैं आपको अपने business का registration indiamart.com, exporter india और sulikha.com पे भी कराना चाहिए ताकि आप ज्यादा ज्यादा लोगों तक अपने brand को पहुंच आ सके हैं आप चाहिए तो इसे online भी apply कर सकते हैं और इसका link description में मिल जाएगा आपको इसके साथ ही साथ आपको द्योग भियावर में भी खुद को register कराना होगा और इसके अलावा आपको इंडिविजियूल partnership और private internet किसी एक में खुद को register कराना होगा और GST का भी registration कराना होगा consultant STA की मदद से भी कर सकते हैं दोस्तों आपको इस business से जोड़ी कोई भी information चाहिए तो आप हमसे comment करके पूर सकते हैं हम उसका तुरांत reply करेंगे तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही हूँ उमीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो जोड़ी पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को like और share करना ना भूले ताकि किसी जरुत मन के काम आजाए और चैनल को subscribe कर ले ताकि हमारी हर notification पहुंचे सबसे पहले आपके